तो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ स्प्रिंग रोल और samosa sheet बहुत ही आसान तरीके से। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने 50 grm maida लिया है, हाफ़ teaspoon नमक और तीन से चार स्पून मैंने यहाँ पे cooking oil डाला है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी करके इसको हम आटा जिस तरह से गूंदते हैं सेम उसी तरह से हम, हमें यहाँ पे गूंद के लेना है। ये थोड़ा सा सॉफ्ट हम गूंदेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी हम इसमें डालते हुए गूंदेंगे। इससे क्या है, आटा हमारा अच्छे से नरम हो जाएगा। और ऊपर से हम थोड़ा सा तेल डाल के इस तरह से हम इसको मसाज कर लेंगे और अच्छे से गूंद लेंगे हम इसको। इस तरह से सॉफ्ट होना चाहिए। उसके बाद हम तीन से चार घंटे के लिए इसे रेस्टिंग के लिए रख देंगे। तीन घंटे हो गए हैं, अब यहाँ पे हम निकाल लेंगे। और एक बाउल में मैंने फोर टेबल स्पून oil लिया है, इसमें हम दो स्पून maida डाल लेंगे। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, गोल की तरह इसे बना लेंगे। देखिए इस तरह से होना चाहिए। आटे में हम चार हिस्से बनाएंगे और चार हिस्सों में से हम एक एक हिस्से में से हम तीन तीन पेड़े बनाकर लेंगे। चार हिस्से आप इस तरह से बना लीजिए इक्वल, और हम यहाँ पे इसमें से एक हिस्से में से तीन तीन पेड़े बनाएंगे और तीन पेड़ों का हम एक पेड़ा इसमें बनाएंगे। इस तरह से आप सारे पेड़े बनाकर ले लीजिए। एक एक करके हम एक ही साइज़ के तीन बेल लेंगे, रोटी छोटी हम बेल लेंगे, जिस तरह से पूरी होती है ना इस तरह इस, इस इतने साइज़ में हम इसको बेल के ले लेंगे। देखिए इस तरह से एक रोटी पे आटा थोड़ा सा स्प्रिंकल कर लेंगे और जो गोल बनाया था ना इस तरह से इसको हम अच्छे से लगा लेंगे और दूसरी रोटी इसके ऊपर डाल देंगे। सेम मेथड से वैसे ही हम आटा स्प्रिंकल करके इस तरह से इसको गोल लगा लेंगे और तीसरी वाली हम इस पर रख देंगे। अब हम इसको बेलना है, हम नीचे बेल लेंगे क्योंकि हमें बड़ा बेलना है, तो आप रोटी के साइज़ में बेल सकते हैं। जितना हो सकता है आप इसे बेलिए, जितना भी बेल सकते हैं आप, मतलब जितनी ये बेलने में आ सकती है उतना बेल के ले लीजिए। तवा मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। देखिए अब हम इसको रख देंगे और गैस की फ्लेम हम मीडियम पे रखेंगे और हमें इसे ज़्यादा नहीं सेकना है, रोटी की तरह इसे नहीं सेकना है। तुरंत तुरंत इसका साइड चेंज करना है हमें। आप साइड चेंज करते रहिए, ऑटोमेटिकली इसका एक एक परत जो है ना निकलते जाएगा। इस तरह से आप देख रहे हैं और इजी ये निकल जाएगा, कोई आपको ये नहीं होगा, इजी निकल जाएगा। आप तवे पे भी इसे निकाल सकते हैं या नीचे निकाल के भी निकाल सकते हैं। सारे मैंने इसी तरह से बना लिए हैं। बहुत ही आसान तरीके से आप इसे घर में बना सकते हैं। कितने ये पैसे बच जाएंगे, होममेड बनाएं और इसे रख लीजिए फ्रिज में, कई महीने तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। एक बार बनाएं, पूरे रमज़ान में स्टोर करके रखें। इसे चाहे समोसा बनाएं आप, इसे चाहे स्प्रिंग रोल बनाएं, बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही नरम। कैसी लगी रेसिपी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।